Hello everyone, welcome back to my channel. Bihar में प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षक की बहाली होने वाली है, तो इसमें जो है डीएलएड से लेकर एमएड तक के सवाल जो है पूछे जाएँगे। नियुक्ति प्रक्रिया में कोई कानूनी अड़चन न आए, इसके लिए बीपीएससी और शिक्षा विभाग ने बैठक भी की है और पूछा क्या क्या जाएगा, किस तरह के प्रश्न रहेंगे, ये भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। दो घंटे की परीक्षा होगी, निगेटिव मार्किंग रहेगी उसमें, और इसमें निगेटिव मार्किंग भी रहेगा। दो घंटे का परीक्षा होगा। इसमें इसके लिए सिलेबस पर भी चर्चा हुई। प्रधान शिक्षक के लिए डीएलएड और बीएड, जबकि प्रधानाध्यापक के लिए बीएड और एमएड से जुड़े सवाल होंगे। हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामान्य अध्ययन और शिक्षक एप्टीट्यूड से जुड़े प्रश्न भी होंगे। हालाँकि इसके लिए आवेदन लेने के समय ही बीपीएससी अलग से परीक्षा में पूछे जाने वाले विषयों की जानकारी देगा। दोनों पदों की बहाली के लिए 150 150 वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएँगे। प्रत्येक प्रश्न का प्रश्न एक अंक के होंगे, जिसमें 0.25 प्रतिशत नेगेटिव मार्किंग होंगे। मतलब चार प्रश्न गलत होने पे एक प्रश्न का जो है वो काट लिया जाएगा, एक नंबर काट लिया जाएगा, इस तरह से होगा। तो इसमें कोई कानूनी अड़चन न आए, इसके लिए विभाग और बीपीएससी के अधिकारियों ने बैठक भी की है बुधवार को, क्योंकि बिहार का तो ज़्यादातर नियुक्ति और नियोजन जो होता है वो कोर्ट कचहरी के चक्कर में ज़रूर फंस जाता है। बीपीएससी के अध्यक्ष आर के महाजन की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में शिक्षा विभाग ने कहा है कि आरक्षण रोस्टर के हिसाब से ही रिक्ति दे। बीपीएससी ने शिक्षा विभाग को भरोसा दिया है कि प्राथमिकता के आधार पर प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षक की बहाली के लिए आवेदन लेने से लेकर परीक्षा आयोजित करने तक रिजल्ट परीक्षा आयोजित कर रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। शिक्षा विभाग ने बीपीएससी को बताया कि जिलों से रिक्ति आ चुकी है, विभाग जल्द ही कंपाइल कर रिक्ति भेज देगा।